हुली का त्योहार 20 मार्च 2019 को आ रहा है हुली का त्योहार पूरे देश में बड़ी धुमदाम से मनाया जाता है इस त्योहार के दिन लोग आपस में मिलते हैं एक दूसरे को रंग लगाते हैं 20 मार्च 2019 को हुली का ध्यान होगा तथा 21 मार्च 2019 को हुली का उस्व मनाया जाता है इस दिन कुछ तंत्र के ऐसे उपाएं जिसे करने से जीवन में भहुत लाव होता है सुक सम्रद्दी भी आती है रोजगार भी मिलता है तथा बिमारियां दूर होती है आज मैं एक ऐसे महत्पून उपाय को बताने जा रहा हूँ जो कि रोजगार से संबंदित है यह उपाय करने से रोजगार जल्द से जल्द मिलता है एक निम्बू ऐसा लीजिए जिस पर कुछ दाग लगा हुआ हो दाग लगा हुआ निम्बू लीजिए उसे रात्तरी में 12 बजे खुली का दहन के दिन यानि 20 मार्च के दिन लेकर जाईए चुराय पर चुराया ऐसा होना चाहिए जो व्यस्त हो ज़्यादा ट्राफिक होता है वही चुराय का चैन कीजिए उस चुराय के उपर आप उस निम्बू के चार हिस्से कीजिए चार फांत कीजिए और च जाईए घर आकर आप घर के बहारी पेर और हाद दोकर घर में प्रवेश करें ऐसा करने से रोजगार जंद से जंद मिलता है दूसरा उपाए व्यापार में लाब के लिए उसे होली ध्हन के दिन आप एक गुलाल का पैकेट लीजिए उसे खोल लीजिए उसमें एक मोती शंख और एक चांदी का सिख्खा रखिए उसके पच्चा उसे लाल प्पड़े में लाल मूली से बांद कर रात्री के समय आपने घर में रख लीजिए दूसरे दिन प्रातर इसे देखे बिना मुड़े आप अपनी दुकान में उसे लेके जाईए तता केश बाक्स में रख दीजिए और उसे रखा रहने दीजिए एक वर्ष तक जब तक अगला होली धैन कारीकरम नहीं होता है तब तक आप रखे रहेंगे आपका कभी भी केश बाक्स खाली नहीं र लिए तता यदि घर पर किसी ने कोई कुछ तोना टोटका किया है और जीवन में परेशानिया आ रही है तो होली उत्सव का दिन होली का ध्यान का दिन बड़ा महत्पून होता है आपको एक अचुक तंत्रसास का नुश्का में बताने जा रहा हूं जो आपके लिए बहुत हर सदस्वे उस नारियल को उतारिए और जहां होलीका का ध्यान हो रहा है उस नारियल को वहां उस होलीका के ध्यान में डाल दीजिए और साथ परिक्रमा जहां होली ध्यान हो रहा है वहां पर आप कीजिए उसके बाद घर आईए तथा माता पिता का आशिरवाद लीजिए तता भगवान को आप भोग लगाईए मिश्ठान का और उसके बाद उस भोग को ग्रहन करिए पुरे परिवार के साथ ऐसा करने से आपकी जितनी अला बला है बोत प्रेद बाधा सारी जो है वो खत मो जाती है हुलीका में हुलीका के दहन में जलकर भस मो जाती है अब आप चोथा उपाए हुलीका यदि आपका विवा नहीं हो रहा है तो हुली दहन का दिन भहुत आपके लिए उप्योगी साबित हो सकता है आप एक साबुत पान लीजिए उस पे एक सुपारी और हल्दी की गाड़ रखिए तता भगवान शिव के मंदिर में जाईए जह शिवलिंग हो वहाँ पर उसे भगवान शिव को अरपित कीजिए और अरपित करने के बाद प्रनाम कर आप वहां से लोट आईए पीछे पलट कर आपको बिल्कुल नहीं देखना है सीदे घराना है ऐसा करने से जल्द विवा होता है यहां प्रयोग आपको साथ दिन तक कर होली का देहन का दिन बड़ा महत्पून होता है इस दिन यदि विमार है तो आप ग्यारा माला एक मंत्र में आप वतारा हूं उसका जाब कर लीजिए होली का देहन की रात मंत्रे एक बारो रिपिट कर रहाँ ओम नमो भगवते रुद्राइव म्रतार्क मद्ये संस्तिताई मम शरीरम अम्रतम कुरु कुरु स्वाहा इस मंत्र का जाप करने से रोग नाश होता है तता भहुत लाग होता है आपको हुली का दहन और हुली का उत्सों के दिन जो महत्पोन उपाए हैं जो करने हैं वो बताए हैं दोस्तों यह त्योहार हमारे जीवन में रंगों का त्योहार होता है और रंग भर देता है इस त्योहार को आप बड़े हरसोलास से मनाईगे यदि आपके जीवन में किसी तरह की परिशानी है तो आप मुझसे संपर्ग कर सकते हैं वैसे तो मेरा यूट्यूब चैनल है वही काभी है उसमे मैं धेरों उपाए आपको रोज परदान करता हूं आप यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए आप फैस्बूक पेज को लाइक कीजिए और यदि बहुत ज्यादा समस्या है तो आप साही अनकुर्णा शोचल फाउंडेशन के नंबर पर संपर्ग कर सकते हैं मैं आपकी समस्याओ का समाधान करने का प्रहास करूँगा धन्यवाद होली का उत्सव होली का त्युहार की आपको बहुत बहुत शुब कामना है आपका दिन श आने के लिए सब्सक्राइब करें वास्तोगुरु मनिश साई यूट्यूब चैनल पर